गरेलू गैस के दाम इस महीने की पहली तारिक को तो नहीं बढ़े लेकिन कमोर्शिल गैस के दाम बढ़ गए हैं माना जारा है कि होटेल्स, रेस्टरॉण और धाबे का थाना अब महेंगा हो जाएगा पिशले साथ साल की बात करें तो 1 मार्च 2014 को एक गैस सिलेंडर का दाम 410 रुपे था जो अब बढ़कर 884 रुपे हो गया है यानि कि पिशले साथ सालों में गैस सिलेंडर के दाम दुग ने बढ़ चुके हैं सिर्फ इस साल की ही बात करते हैं एक जन्वरी को सिलेंडर का दाम था 694 रुपे जो कि एक सितंबर आते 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 884 रुपे हो गया है यानि कि आठ महीने में ही जो सिलेंडर है उसके दाम 190 रुपे बढ़ गये हैं और लोगों के घर का बजट पूरी तरह से बिगड़ गया है और तो और 17 अगस से लेकर एक सितंबर के बीच इन 15 दिनों में ही सिलेंडर के दाम 50 रुपे बढ़ गये हैं और आम लोगों पर महिंगाई का बोज बढ़ता जा रहा है सरकार के कहने पर देश में एक करोड से ज्यादा लोगों ने सिलेंडर पर मिलने वाली अपनी सिलेंडर मिल सके और उन्हें चूले के धुएं से आजादी मिल सके लेकिन अब सिलेंडर के दाम के सामने लाचार नजर आ रहा है आम आदमी को एक और बड़ा जटका लगा है सरकार ने नाचरल गैस के दामों में 62 फीसदी के बढ़ोतरी करने का एलान कर दिया है सरकार ने घरेलू नाचरल गैस की कीमतों को अक्टूबर 2021 से मार्च 2022 तके लिए बढ़ा कर दो दशमलव नौशून्य डॉलर प्रती मिलियन ब्रिटिश थर्मल यूनिट कर दिया है वहीं गहरे समुद्रों और अत्याधिक दबाव के साथ-साथ अत्याधिक तापमान जैसी जगहों पर बेहत कठिनाई से निकाली जाने वाली नाचरल गैस की कीमत को छे दशमलव एक तीन प्रती मिलियन ब्रिटिश थर्मल यूनिट कर दिया है उद्योग से जुड़े सूत्रों के अनुसार गैस के दाव बढ़ने से दिल्ली और मुंबई जैसे शेहरों में सी एंजी और पाइप के जरी घरों में आपूरती होने वाली रसोई गैस की कीमत में 10 से 11 प्रतिशक की वृध्धी हो जाएगी यानि की पढ़फ़त्री हो जाएगी नाचरल गैस का इस्तमाल बहुत सारी चीजों के लिए किया जाता है CNG बनाने के लिए नाचरल गैस का इस्तमाल किया जाता है यानि की CNG को बनाने वाले मूल तत्व यानि नाचरल गैस के दाम अगर बढ़ते हैं तो CNG के दाम बढ़ने भी लाजमी है इसके अलागा natural gas का इस्तमाल fertilizers बनाने और बिजली बनाने में भी किया जाता है यानि कि इन चीजों पर भी अब महंगाई की मार पड़ सकती है पैचोर और डीजल के बाद अब CNG और PNG के दाम भी बढ़ रहे हैं इंदप्रस्त Gas Limited यानि IGL ने दिली में CNG की कीमतों में 2.28 रुपए प्रती किलोग्राम और Noida, Greater Noida और गाजयाबाद में 2.55 रुपए प्रती किलोग्राम का इज़ाफा किया है इस बढ़ोतरी के बाद ग्राहकों को अब दिली में CNG 47.58 प्रती किलोग्राम जबकि Noida, Greater Noida और गाजयाबाद में 53.45 प्रती किलोग्राम मिलेगी CNG के ये बढ़े हुए दाम 2.00 से ही देश भर में लादू हो गए है करोना काल में खादी उत्पादों के साथ साथ महंगाईयों के बढ़ते दाम भी लोगों की जेप पर भारी पढ़ गए है कच्चा माल महंगा होने की वज़े से दवाईयों की कीमत में लगातार उच्छाल गो रहा है लिवर, शुगर, नियूरो, यूरो, फ्रिदय और बीबी की दवाईयां 2020 के मुकाबले 20 से 25 प्रतिशक महंगी हो गई है और इन कीमतों में ये उच्छाल लगातार जारी है मेडिकल शेत्र से जुड़े हुए विशेशक्यों का कहना है कि चीन से आने वाले कच्चे माल की आपूर्ती बंद वोने का असर अब दवाईयों के बढ़ते दाम के रूप में सामने आ रहा है वितियवर्ष 2015 और 2021 में पेट्रोलियम पुद्पादों पर एक्साइज ड्यूटी से केंडर सरकार ने 16 लाग करोड रुपे की कमाई की है अगले फैनाशिल यानी 2021 में एक्साइज ड्यूटी में बढ़तरी से केंडर सरकार ने 3.7 लाग करोड की कमाई की है राजियों की कमाई 2 लाग करोड वेकी हुई है लागडाउन के बाद पैचोल और डीजल की खपत बढ़ने के बाद से लोगों को ये बड़े हुए दाम ही चुकाने पड़ रहे हैं 2014 के बाद से मोधी सरकार आने के बाद पैचोल और डीजल के दाम कितनी तेजी से बढ़े हैं आईए आपको ये दिखाते हैं 2014-15 में पेट्रोल के दाम 66.09.30 प्रती लीटर थे, डीजल का दाम था 50.32.30 प्रती लिटर, 2020-21 में पेट्रोल के दाम है 76.32.30 और डीजल 66.12.2090 का विख रहा है 11 जुन 2021 को पेट्रोल का दाम 95 रुपए 85 पैसे प्रती लीटर हो गया और डीजल हो गया 86 रुपए 75 पैसे प्रती लीटर 1 अप्टूबर 2021 को पेट्रोल के दाम 101 रुपए 89 पैसे है और डीजल का दाम है 90 रुपए 17 पैसे प्रती लीटर तो किस कदर महंगाई बढ़ गई है और पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ गए है ये इन आखनों से साफ देखा जा सकता है इस रिपोर्ट के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट सेक्षिन में जरूर लिखेगा नमस्का